तो देखिए दोस्तों, आज हम लेके NCERT क्लास 6 की एसएसटी की बुक यानी सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन की बुक, और इसमें हम करेंगे Part-2, ये हमारा चैप्टर 2 भी है, जिसमें हम करेंगे विविधता एवं भेदभाव। तो यहाँ से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बने हैं इसको हमने नोट कर लिया है। तो चलिए इससे पहले सबसे पहले आपको हम एक बार NCERT की बुक में दिखाते हैं कि हम किस किस चीज़ के बारे में जानेंगे। तो देख सकते हैं इस प्रकार सेकंड चैप्टर है विविधता एवं भेदभाव। तो हमने इससे पहले वाले चैप्टर में विविधता के बारे में जाना था, यानी हमने जाना था कि भारत में अलग-अलग प्रकार के धर्म रहते हैं, समुदाय रहते हैं और यहाँ के अलग-अलग वेशभूषा है और इस प्रकार से यहाँ पर उनमें भेदभाव भी होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है। तो हम यहाँ पे जानेंगे किस प्रकार से यहाँ पे अलग-अलग, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग लोगों में किस प्रकार से भेदभाव होता है, उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे पूर्वाग्रह के बारे में जानेंगे, ये क्या होता है, साथ में लड़के और लड़कियों में भेदभाव किस प्रकार से होता है। और इसके अलावा यहाँ पे दिया गया है विकलांग के बारे में, जिनको अब दिव्यांग कहा जाता है। और इसके अलावा रूढ़िवादी के बारे में जानेंगे और इसके अलावा देख सकते हैं रूढ़िवाद अवधारणा के बारे में। और फिर उसके बाद हम यहाँ पे असमानता एवं भेदभाव, तो इस प्रकार से चैप्टर है। और इसके अलावा यहाँ पे हम जानेंगे भीमराव अंबेडकर को, जिनको यहाँ पे भारत संविधान के पिता कहा जाता है और दल-, दलितों का सबसे बड़ा नेता के रूप में जान, जाना जाता है, तो उनके बारे में हम यहाँ पे जानेंगे। तो इस प्रकार से चैप्टर है। तो इसमें जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट बने इसको हम नोट कर लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले कि इस अध्याय में हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि हमारे समाज में व हमारे आसपास मौजूद असमानताएं कैसे जुड़ी हैं। तो विविधता एवं भेदभाव में देखिए हम विविधता के बारे में, भेदभाव के बारे में जानेंगे। तो भेदभाव होता क्या है, जानबूझकर दूसरों को नीचा दिखाना, ये भेदभाव कहलाता है। पूर्वाग्रह, इसमें नकारात्मक धारणा बनाना। और रूढ़िवाद में अगर हम बात करें तो लोगों को एक ही छवि में बांध देना। तो इसके बारे में हम डिटेल्स जानेंगे, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो पहला पॉइंट है, हमारे देश में अलग-अलग जाति धर्म के लोग रहते हैं, अलग-अलग भाषा, रहन सहन, विभिन्न प्रकार की विविधता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो NCERT में दिया गया कि संसार में 8 मुख्य धर्म हैं। भारत में उन आठों धर्मों के अनुयायी यान-, यानी मानने वाले रहते हैं। तो अगर हम बात करें तो पूरे संसार के यहाँ पे बताया गया है कि मुख्य रूप से 8 धर्म हैं और आठों के आठों धर्म जो है ये भारत में माने जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर सोलह सौ से ज़्यादा भाषाएँ बोली जाती हैं जो लोगों की मातृभाषाएँ हैं। यहाँ 100 से भी ज़्यादा तरह के नृत्य किए जाते हैं। यह विविधता हमेशा खुश होने का कारण नहीं बनती। हम उन लोगों के साथ सुरक्षित महसूस करते हैं जो हमारी तरह दिखते हैं। कई बार हम समझ नहीं पाते कि ये लोग हमसे अलग क्यों हैं। हम इस बारे में अलग तरह से राय बना लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ बताया गया है कि हम लोग ज़्यादातर अपने ही जो धर्म के लोग होते हैं या फिर अपने कम्युनिटी के लोग होते हैं उन्हीं से हम ज़्यादा सुरक्षित मानते हैं। अगर जैसे अगर एक एग्जांपल माने कि अगर आप नॉर्थ के रहने वाले हैं और साउथ में जाते हैं तो अगर आपको नॉर्थ रीजन के लोग मिलते हैं तो आप उनसे ज़्यादा सुरक्षित महसूस करेंगे बाकायदे साउथ वाले लोगों से। तो इस प्रकार से बनाया गया है। इसके अलावा हम उनके प्रति हम एक अलग धारणा बना लेते हैं। तो ये यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए पूर्वाग्रह क्या होता है कि पहले से किसी विषय वस्तु पर नकारात्मक धारणा बनाने से है। एग्जाम्पल जैसे यहाँ पर दिया गया NCERT में कि ग्रामीण लोगों को अंधविश्वासी और अज्ञानी माना जाता है। उसी प्रकार से जो अन्य लोग होते हैं वो शहरी लोगों को आलसी, चालाक और सिर्फ पैसों के सरोकार रखने वाले की तरह मानते हैं। तो ये पूर्वाग्रह है, ये अपने आप एक धारणा बना ली जाती है कि जो गाँव के लोग होते हैं वो अज्ञानी होते हैं, अंधविश्वासी होते हैं, वहीं जो शहर के लोग होते हैं वो आलसी और चालाक होते हैं और पैसे का सरोकार रखने वाले होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एक व्यक्ति विशेष द्वारा बनाई गई धारणा है। इसके अलावा इसमें अगर हम बात करें तो जैसे गरीब, अमीर, गोरा, काला, इसका भी यहाँ पे भेदभाव किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे लड़के और लड़की में भेदभाव किस प्रकार से होता है। तो समाज में लड़के और लड़कियों में कई तरह के भेदभाव होते हैं। जैसे लड़के को मजबूत माना जाता है, वहीं लड़की को कमज़ोर माना जाता है। इसके साथ अगर हम बात करें जैसे लड़के रोते नहीं हैं या लड़का यह मानता है कि रोना कमजोरी की निशानी है। उसी प्रकार से लड़कियों को कोमल, मृदु स्वभाव की और सुशील आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे लड़के और लड़कियों में कहीं ना कहीं भेदभाव होता है, इस प्रकार से यहाँ पे दिखाया जाता है। तो भेदभाव है क्या कि जब एक व्यक्ति अपने धर्म या किसी भी चीज़ को, संप्रदाय को दूसरे से अच्छा बताता है तो उसे भेदभाव कहते हैं। यानी अगर एक धर्म का व्यक्ति है और वो दूसरे धर्म की यहाँ पर अगर हम बात करें दूसरे व्यक्ति को अपने अपने आप में अगर हम बात करें तो वहाँ पे अगर अपने धर्म को अच्छा बताता है या अपने संप्रदाय या समुदाय को अच्छा बताता है तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं भेदभाव को दर्शाता है। भेदभाव में असुरक्षा देखिए क्या होता है कि हिंदू का मुस्लिम क्षेत्र में जाके अकेले बस जाना, तो ये एक प्रकार का असुरक्षा है। इसके अलावा यहाँ पे दिया गया कि एक कक्षा में सौ लड़कियों में दो लड़कों का होना, तो देखिए अगर किसी क्लास में सौ लड़कियाँ और दो लड़के हैं तो वहाँ पर भी वो अपने आप को असुरक्षा महसूस करते हैं, तो इस प्रकार से बताया गया है। इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पे रूढ़िवादी की, तो परंपरागत तरीके से चलती आ रही धारणा को रूढ़िवादी कहते हैं। यानी बहुत पहले इस प्राचीन समय से जो धारणाएँ चलती आ रही हैं उनको रूढ़िवादी कहते हैं। जैसे यहाँ पे बताया गया NCERT की बुक में कि महिलाएँ एरोप्लेन नहीं चला सकती। इसके अलावा यहाँ पे दिया गया कि मुसलमानों में यह रूढ़िबद्ध धारणा है कि लड़कियों को पढ़ाने में रुचि नहीं लेते। इसके अलावा इसका जो मेन कारण यहाँ पे बताया गया है कि कहीं ना कहीं इस धर्म में गरीबी है, इस वजह से लड़कियों को ये नहीं पढ़ाते हैं या पढ़ाने में रुचि नहीं लेते हैं। तो ये कुछ रूढ़िवादी बनी है जो परंपरागत तरीके से चलती आ रही हैं, तो इसी को रूढ़िवादी कहा जाता है। इसके बाद बात करते हैं हम असमानता एवं भेदभाव में। तो भेदभाव तब होता है जब लोग पूर्वाग्रहों या फिर रूढ़िवाद धारणाओं के आधार पर व्यवहार करते हैं। तो देख सकते हैं इस प्रकार से भेदभाव इस प्रकार से होता है। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे भीमराव अंबेडकर के बारे में दिया गया है, जिसका यहाँ पे दिया गया है नाइनटी एटीन नाइन्टी वन से और नाइनटीन फिफ्टी सिक्स तक रही है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का पिता व दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में जाना जाता है। इन्होंने दलित समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी। जन्म इनका जो हुआ था मुंबई में, जाति इनकी महार है। महार जी के एक पिछड़े, ये एक प्रकार से बताया तो अनुसूचित जनजाति होती है। दलित जो होते हैं यहाँ पे बताया गया दलित का मतलब दबा हुआ या फिर कुचला हुआ होता है।
जीवन के अंतिम समय में इन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया था। असमानता के लिए संघर्ष की बात करें यहाँ पर तो ब्रिटिश शासन में आज़ादी के लिए संघर्ष किया था, उसमें असमानता के व्यवहार के, के लिए भी संघर्ष शामिल है। अस्पृश्यता की भावना का अंत जो है आर्टिकल सत्रह में बताया गया है। इसके अलावा अगर हम विकलांग की बात करें तो विकलांग शब्द की जगह खास यानी ज़रूरत स्पेशल नीड वाले बच्चों को रखा गया है ताकि बच्चों के अंदर नकारात्मक भावना ना आए। तो इसलिए अब जो है विकलांग शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है, इनके लिए दिव्यांग या फिर स्पेशल नीड वाले बच्चे कहा जाता है ताकि इनके अंदर नकारात्मक शब्द नहीं आए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे भीमराव अंबेडकर अपने भाइयों के साथ पिता से मिलने कोरेगांव गए थे, तो ये NCERT के बुक में दिया गया है। और वे अपनी जाति के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने कॉलेज की पढ़ाई पूरी की और वकील बनने के लिए इंग्लैंड चले गए थे। तो इसीलिए भीमराव अंबेडकर का यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पर अगर हम बात करें वैल्यू है, क्योंकि ये पहले अपनी जाति के यानी महार जाति थी इनकी, ये एक, एक अगर हम बात करें अनुसूचित जाति के थे और इन्होंने ही सबसे पहले कॉलेज की पढ़ाई पूरी की थी और उसके बाद वकील बनने इंग्लैंड चले गए थे। मुंबई में महार को अछूत माना जाता था। तो देख सकते हैं जो इनकी जो भीमराव अंबेडकर की जो जाति थी उसको यहाँ पे मुंबई में, क्योंकि मुंबई में इनका जन्म हुआ था तो वहाँ पर इसको अछूत जाति मानी जाती थी। तो देख सकते हैं इस प्रकार से इस चैप्टर में किस प्रकार से दिया गया था कि इस प्रकार से विविधता एवं भेदभाव होता है। तो छोटा सा चैप्टर है ये तो, लेकिन यहाँ से भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाते हैं रूढ़िवाद और इसके अलावा यहाँ पर जो भेदभाव है उसके अलावा और यहाँ पे जो अस्पृश्यता का अंत है आर्टिकल ट्वेंटी वन, आर्टिकल सेवनटीन में, तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में ये पूछे गए हैं। इसके अलावा भी आप NCERT की बुक ज़रूर पढ़ें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।